हीट वेव का प्रकूप लगतार बढ़ता जा रहा है आरा में भीशन गर्मी व तेज धूप से परिशान राहगीरों, ग्रामन यात्रियों व आम जनों को राहत दिलाने के लिए आरा सर के जेल रूट में ललू साय एंड संस ज्वेलर्स वसाड़ी वाला के तरब से तर्बूच, खीरा, मुरब्बा व ठंडा पेजल की विवस्ता की गई इस मौके पर समाद सेवी दिपा कुमार अकेला ने कहा कि इस भीशन गर्मी में तापमान लगतार बढ़ा है राह चलते रागीर बेहोस हो रहे हैं कहीं भी पीने का पानी सहर में विवस्ता नहीं किया गया है इसलिए भीशन गर्मी में लोगों को राहत पहुंचाने के उद्श से ठंडा पेजल की विवस्ता की गई है सांथ ही उनके लिए तर्बूच, खीरा, मुरबा, आदी की विवस्ता भी है क्योंकि जन सेवा ही हमारी भावना है इस भीशन गर्मी में दूसरा कोई विकल्प नहीं है प्यास भुझाने का ततकाल विवस्ता ललू साइंट संस ज्वेलर्ज वसाडी बाला के तरब से किया गया है लोगों ने इस नीक कारे की भुरी-भुरी प्रशन साभी की इस अफशर पर धिरज कुमार श्वनकार, जेप्रकाश ठाकुर, उजवल कुमार, आसीज कुमार, शत्यनराण कुश्वाह, पारसनात यादव, मुश्कान कुमारी, जीतु सोनी आदी उपस्तित रहे सभी ने दीपक अकेला के इस कारे की सराहना की आगे दीपक कुमार अकेला ने बताया कि यह कारे निरंतर जारी रहेगा, जब तक भीशन गर्मी पढ़ रही है, तब तक लोगों को रहत दिलाने के उदिश से खंडा पेजल वा खीरा मुरब्बा आदी की ववस्ता की गई है वेव को चलने के वज़ा से ललू सा इंडसन से परिवार जो है आज बहुत बब्योस्ता किया है रागीरों के लिए क्या-क्या वैसे घर्म को देखते हुए आज हीट है वेव और भीशन गर्मी को देखते मुए जो रोट पर रागीर याक्री जो लोग ग्रामीन तबके के लोग मैंने गर्मी से बेहाल परसान थे, कितना तो बेहोश वकर गिर जा रहे थे, मैंने लल्लू सा जेवलर्स, जेल लोट सारी वाला में हम लोग एक ऐसा मुहीम चलाया, जो भी कोई भी देखती है, उसको ठंडा पेजल, मुरब्बा, या खीडा, तर्बूजा से हम लोग हमारी जंडसेवा, ही भावना है और किसी का मदद करने से उपकार होता है, ये हमारी. बिपक जी योग सामर्थमान है, फिर भी उन लोगों में है जागरुपता की कमी है मन की भातें लोग समझेतें नहीं है लोग समझ्थें है कि पैसा ही कमाले । कुछ गरीब च Iya के बाद करें क्यूמת बड़ने से कि Арवला तो हुगला यह हमारा सिधानत है i करें गरीब गरीब को मडढ करें गरीब ही इस वा होता है यह हमारी बादा here we create future of your kids by making them learn something new in a very interesting manner that will make your kids learn in a very effective manner I am Rehan of SN Memorial School and I am the winner of National Science Congress I got this position by following my teachers and coach instructions and I am very proud that I am the student of SN Memorial School I I am Swam Singh a student of SN Memorial School I am a badminton player I played a state-level championship in Bhopalpur I achieved the first position in Bhopalpur by the help of my teachers and coach I am the actual I faculty English member of SN Memorial International School we totally work upon language and behavior of students if you are very much informed and packed with knowledge but without good conduct it must not be taken for a proper study